हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं CA रुचि गोयल। आज का इम्पॉर्टेंट अपडेट है आपके उस SMS पे जो आपको कॉन्टिन्यूसली आ रहा है कि आपकी जो GST return है उसको आपको ऑटोमेटिकली क्वार्टरली में चेंज कर दिया है या मंथली में चेंज कर दिया है। जी हाँ, तो ये इंपॉर्टेंट ईमेल और इंपॉर्टेंट मैसेज आपको बार बार आ रहा होगा, आप सबको आया होगा। और आप अगर GST में रजिस्टर्ड हैं, आपका फ़ोन नंबर या ईमेल आईडी रजिस्टर्ड है GST पे, तो इस तरीके की मेल आपको आ रही होगी कि आपका जो स्कीम है आपको क्वार्टरली दे दी गई है या आपको मंथली दे दी गई है। एक बार पढ़ते हैं क्या बोलता है ये email. On the recommendation of the GST Council, a new scheme of quarterly returns with monthly payment QRMP will be introduced from 1st January 2021. Under this scheme, taxpayers whose aggregate turnover is up to rupees 5 crore in previous year and current year would be given an option to file their return form GSTR 1 and 3B quarterly. जी हाँ, QRMP scheme जो कि 1 जनवरी 2021 से लॉन्च होने वाली है, स्टार्ट होने वाली है, उसमें अगर आपकी टर्नओवर 5 करोड़ से कम है तो आप GSTR 1 as well as 3B, जी हाँ 3B की भी बात कर रहे हैं, आपके पास ऑप्शन रहेगा कि आप क्वार्टरली पे कन्वर्ट कर सकते हैं। और आपको जो मंथली है, मंथ्स होंगे, क्वार्टर के जो दो मंथ्स होंगे, फर्स्ट एंड सेकंड मंथ, उसमें आपको सिर्फ एक चालान पे करना है, डिटेल्स कुछ भी ऐड नहीं करनी है। तो इसके, इसमें एक बहुत बड़ा चेंज आने वाला है कि आपकी ईयरली जो कंप्लायंस फीस है वो कम हो जाएगी, प्रोसेसिंग फीस कम हो जाएगी, आपको सिर्फ क्वार्टरली रिटर्न्स फाइल करनी पड़ेंगी। लेकिन इसमें एट द सेम टाइम एक ट्विस्ट आता है कि जो टैक्स पेमेंट है वो आपको मंथली ही करना है, और उस मंथली टैक्स पेमेंट को कंप्यूट करने के दो ऑप्शंस रहेंगे, या तो फिक्स सम बेसिस पे कर सकते हो जो कि आपके पिछले क्वार्टर की जो आपने टैक्स पेमेंट किया था उसका आप कुछ पोर्शन इस मंथ पे करके मंथली जो है फिक्स पेमेंट कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन ये रहेगा कि आप एक्चुअली कंप्यूट करो, एक्चुअली सेल्स, एक्चुअली परचेजेस और फिर टैक्स पे करो। इस पे आपके पास मंथली इनवॉइस अपलोडिंग का भी ऑप्शन रहेगा। तो इसको हमने डिटेल में डिस्कस ऑलरेडी किया था अब मेरी एक वीडियो में QRMP के बारे में, आप उसे आई बटन में जाकर देख भी सकते हैं। उसमें आपको डिटेल बताया था मैंने कि क्या नोटिफिकेशन आई थी, क्या अपडेट आया है इस क्वार्टरली returnfiling स्कीम में। उसके बाद हम पढ़ते हैं इस मैसेज के बारे में। ये मैसेज आपके पास इसलिए आ रहा है कि जिन लोगों ने टर्नओवर, जिन लोगों की टर्नओवर 5 करोड़ से कम थी और उन लोगों ने अपनी जो रिटर्न थी GSTR3B वो थर्टीएथ नवंबर से पहले फाइल कर दी थी अक्टूबर मंथ की, उन लोगों का ऑटोमेटिक कन्वर्जन हो गया है। जी हाँ, आपके पैटर्न को देखते हुए कि अगर आपकी टर्नओवर 5 करोड़ से कम है और आप कौन सा पैटर्न मंथली या क्वार्टरली क्या फॉलो करते हैं, उसके बेसिस में आपको वही पैटर्न आगे भी दे दिया गया था मंथली और क्वार्टरली वाला। बट इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप आगे चेंज नहीं कर सकते हो। ये तो आपको डिफॉल्ट दिया गया था कि आपको क्वार्टरली भरनी है या मंथली भरनी है। आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं मंथली और क्वार्टरली पैटर्न में से कुछ भी। तो आइए एक बार देखते हैं क्या है ये स्कीम।
QRMP स्कीम जैसे कि मैंने आपको पहले बताया हुआ है ऑलरेडी, ये उन लोगों के लिए है जिनकी टर्नओवर अप टू 5 करोड़ होगी ओनली, और उनकी, उन्होंने अपनी जो रिटर्न फाइल कर दी थी अक्टूबर मंथ की थर्टीथ नवंबर तक, तो उनको ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र दे दिया है डिफ़ॉल्ट रिटर्न पैटर्न में। जैसे कि इन्होंने बोला कि फर्स्ट वो लोग हैं जिनकी टर्नओवर अप टू फाइव, 1.5 करोड़ थी और अपनी जो रिटर्न है GSTR1 वो क्वार्टरली फाइल करते हैं तो उनको क्वार्टरली में मूव कर दिया। लेकिन जो लोग 1.5 करोड़ तक वाले हैं ऑलरेडी, बट वो अपनी जो GSTR1 है वो मंथली फाइल करते हैं तो उनको मंथली में मूव कर दिया। कुछ ऐसे भी होंगे जिनकी 1.5 करोड़ से ज़्यादा होगी लेकिन 5 करोड़ से कम होगी, क्योंकि 1.5 करोड़ वाली लिमिट तो सिर्फ GSTR1 में लगती है, अप टू 5 करोड़ का कोई लॉजिक नहीं होता है उसमें। तो लेकिन वो जो लोग जो 1.5 से 5 करोड़ के बीच में लाई करते हैं उनको अभी डिफॉल्ट क्वार्टरली दे दिया है। आप चाहें तो जाके पोर्टल में अपना ऑप्शन रिवाइज कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। क्या बेनिफिट्स होंगे क्वार्टरली फाइलिंग के, क्या बेनिफिट्स होंगे मंथली फाइलिंग के, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। एक बार हम और डिस्कस कर लेते हैं फटाफट से। अगर आप क्वार्टरली फाइलिंग करते हैं तो आपकी कंप्लायंस कॉस्ट कम हो जाएगी, लेकिन अगर आप मंथली फाइल करते हैं तो आपके एक्यूरेसी ऑफ कैलकुलेशन रहेगा, आपको फाइनल मंथ में एडजस्ट नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है कि फाइनल मंथ जो थर्ड क्वार्टर का होगा उसमें आपकी टैक्स लाइबिलिटी ज़्यादा बन जाए, जिसकी वजह से आपको इंटरेस्ट वगैरह पे करना पड़ जाए। तो मंथली फाइलिंग अगर आपकी ट्रांजेक्शन खूब सादी होती है, आपका टैक्स बहुत बनता है मंथली, तो आपको मंथली में ऑप्ट करना चाहिए। क्वार्टरली इसलिए है जो मोस्टली निल रिटर्न फाइलर्स होते हैं या फिर बहुत ही कम ट्रांजेक्शन ड्यूरिंग द क्वार्टर होती है, उनकी सेल्स बहुत कम होती है, वो लोग क्वार्टरली फाइलिंग कर सकते हैं, उनके लिए बेनिफिशियल भी रहेगा। बाकी डिसीजन आपका इंडिविजुअल है कि आप कौन सी रिटर्न फाइलिंग में जाना चाहते हैं, बट ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि थर्ड मंथ में बहुत ज़्यादा कंप्लायंसेस आएंगी, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशंस आएंगी अगर आप मंथली फाइलिंग करते हैं तो। कैसे हम ऑप्शन को चेंज कर पाएंगे, आइए उसको भी एक बार देख लेते हैं पोर्टल में जाके लाइव। ये आपका पोर्टल है, आप जाएंगे सर्विसेज पे और आप रिटर्न्स में जाएंगे, वहां पे एक ऑप्शन आ रहा है opt in for the quarterly return, तो आप उस पर जाएंगे क्वार्टरली रिटर्न पे ऑप्ट करने के लिए। आपने देखा कौन से ईयर की, तो हम क्योंकि मैंने आपको बताया कि फर्स्ट जनवरी 2021 से एप्लीकेबल है, तो आपको यही फाइनेंशियल सेलेक्ट करना पड़ेगा। आप इसमें सर्च करते हैं और आप करंटली देख सकते हैं कि आपको डिफ़ॉल्ट में मंथली दी है, मंथली आपके पास है और आप क्वार्टरली में जाना चाहते हैं तो आप इसको क्वार्टरली पे सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे ही आप क्वार्टरली पे सेलेक्ट कर देंगे तो आपको मैं बता देती हूँ कि आपको सेव करना पड़ेगा अगर आपको ये एक्शन सेव करना है। मैं मंथली ही चूज़ करना चाहती थी, मेरे को मंथली ही एलोकेटेड है तो मैं मंथली में ही था। मैं आपको बता देती हूँ ये दोनों के दोनों रिटर्न्स में एप्लीकेबल होगा, 1 और 3 बी में। ऐसा नहीं है कि 1 नहीं हो रही है, 3 बी नहीं हो रही है। तो बहुत ही ध्यान से आप इसको सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप दोनों रिटर्न्स क्वार्टरली फाइल करना चाहते हैं तो ही ये ऑप्शन स्विच ओवर कीजिए, और हो सकता है कि आपको क्वार्टरली दे दिया हो ऑलरेडी, और अगर आपको लगता है कि क्वार्टरली की जरूरत नहीं है तो भी आप स्विच ओवर करके मंथली में ले आइए, अगर आपके ऊपर दोनों GSTR1 और 3 बी दोनों क्वार्टरली या मंथली एप्लीकेबल हो सकती हो। तो बड़ा ही सावधानी से डिसीजन लीजिए। बट एक और बात मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ कि आपके पास ये ऑप्शन हमेशा रहेगा ऑन द होल ईयर कि आप इसको जाके चेंज करके दोबारा से इसकी फ्रिक्वेंसी चेंज कर सकते हैं। तो ऐसा भी नहीं है कि आपने एक बार सेलेक्ट कर लिया तो आप दोबारा कभी नहीं कर पाएंगे। तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रही थी कि एसएमएस आया जा रहा है, हमें कुछ करना है क्या। कई लोगों ने तो बस इग्नोर कर दिया कि हमें तो कुछ करना ही नहीं है, ये तो एक एसएमएस आया है ऑटोमेटिक कन्वर्जन का, हमको कुछ करना नहीं है। तो आपको करना ज़रूर है, आप एक बार जाकर चेक ज़रूर कीजिए क्या आपको जो ऑप्शन सेलेक्ट करना था वही सिलेक्टेड है या दूसरा है ऑप्शन सेलेक्टेड है। दूसरा ये भी सेलेक्ट, ये भी चेक कीजिए कि आपने जो सेलेक्ट किया है क्या वो आपके ऊपर एप्लीकेबल भी होगा कि नहीं होगा। अगर मंथली दिया है और आपके निल रिटर्न है तो आपको मंथली रखने की ज़रूरत नहीं है। तो इन सब चीज़ों के लिए आप एक बारी उस मैसेज को ज़रूर पढ़िए पोर्टल में जाके, जो मैंने आपको दिखाया है उस तरीके से प्रोसेस में जाके दोबारा ज़रूर चेक कीजिए कि आपको कौन सा ऑप्शन दिया गया है। इग्नोर करने वाला मैसेज बिल्कुल नहीं है, इंपॉर्टेंट है काफ़ी, तभी डिपार्टमेंट बार बार आपको भेज रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thanks for watching my video. Thank you.